बोल रहे थे जो ज़्यादा प्रीमियम लगेगा उसके उपर तो हमें क्या गरना है उसके लिए थोड़ा समान चाहिएगा और थोड़ी सी महनत लगेगी उसके लिए हमें एक कोई भी एक स्ट्रिप ले लेनी है प्लास्टिक मेटियल की मैं आपको एक्जामपल दूँ वैसे तो यह पीवी सी शीट है बिल्कुल स्लिम वाली तो अगर आपके वास यह एवलेबल नहीं है तो आप क्या यूज कर सकते है वह मैं आपको बताता हूं जैसे कि हमारे अगर में बोटल होती है commercial products की जो बोटल होती है शैंपू की बोटल हो गई या फिर हार पिक जो हम अपने toilet cleaners वाली बोटल हो गई कुछ भी उसकी sheet कट कर सकते हो क्योंकि वह बे अतनी पतली और flexible होती है but make sure कि जिस भी बोटल में साब cut out लिकाल रहे हैं वो बिल्कुल सीधी हो राउंड ना हो और एक perfect straight shape नहीं हो जैसे रिट्स का जो पैटन है कुछ इस तरह का deep है तो मैंने बिल्कुल एक strip काटी है जो इसके नदर ऐसे fix होगी है ठीक है मैंने दो काटी हुई है actually यह है बिल्कुल जो perfect size की है कुछ इस तरह की इसमें लगेगी है इसके नदर बिल् दूसरी चीज क्या required रहेगी हमें कुछ इस तरह की LEDs required होंगी अभी मैं आपको लिखाता हूं कुछ इस तरह की LEDs चीहेंगी इनके अगर मैं mm की बात करूं तो यह 8 mm की LEDs मैं यूज कर रहा हूं तो 8 mm की आपको कम से कम जितनी LED आपको required होंगी वह आप अपनी size के according देख सकते ह यह size है मैं इसमें दो तरह से LEDs लगा सकता हूं एक इस तरीके से 123456 तो 6 LEDs में मेरा काम हो जाएगा अगर मैं चाहूं तो 7 लगा सकता हूं बट मैं इसमें 7 की चोदा भी लगा सकता हूं कुछ एक एक strip यहां पर बन जाएगी पूरी ऐसे और एक यहां बन जाएगी एक यहां है उसमें मैंने खुद ने मोडियूल का यूज किया जो भी मोडियूल आप लोगों के साथ शेयर किया तो अब सेकिंड सेप की तरफ बढ़ते हैं तो गाईज अब हमें सबसे पहले इस पर मार्किंग करनी पड़ेगी मार्किंग इसले करने कि हमें कितने डिस्ट्रेंस पे आपके पास मास्किंग टेप नहीं तो ढ round वरी आपकोई भी वाइट टेप यूज कर सकते हैं या फिर एक पेपर पेस्ट कर सकते हैं इसके उपर कि जिस से आप सिर्फ मार्क लगा सकें और कोई रीजन SE за मास्किंग नहीं। यह यह इस के उपर मैं पैंसल से डिस्टेंस के मार्क लगा लूगा कि इतनी दूर दूर पर मुझे बोल करने है तो अब देखो मैं इस पर यह लगा लूँगा लिए तो और थी सी अधी हो एज ऐसे लगा लिया ठीक है इसको फिर एक्स्रा वाली को हम कट कर देते हैं की ठीक है बाई со अब हमें क्या करना हैं एक पैंसिल लेना तो सबसे पहले हम को सेंट्यमीटर में मेजर करें भाई 15 संट्यमीटर इसको सेंटर से डिवाइड proudly कर दिवाइड करने के बाद कुछ इस तरह की लाइन आ जाएगी एक लाइन आ जाएगी मैं अभी कुछ करके देख रहा है हमें क्या करना है कि इसको ऐसे रखने के बाद अब करने के एलिडी कहां पर इंस्टॉल होईगी तो आपको जो आपने संटर डिवाइड किया है उसको साड़े साथ पर रखना है जो भी आपकी मेजर मेट आप रखेंगे ठीक है पिर आप एक सेंटीमेटर को कंसीडर कर लिएगे हर जैड़ सेंटीमेटर बाद एक एक लेडी इ स्प्रेंग्स ठीक है सबसे पहले हमारी लगी गई 1.5 यह पे ठीक है 1.5 में फिर हम वापन से 1.5 प्लस करते हैं तो साधे-चार पर लगेगी साडे-चार के बाद फिर हम 1.5 करते हैं तो छे हो जाएगा छे कैस लगेगी के लिडी ठीक है फिर एक पुइंट अपना आई गया है साड़े साथ शे मेंड़ेट करने गार ऐसे पूरे मैं आपको मार्क कर ले ना मैं करता हूं मार्क तो भाई यह जो छोटे वाले मार्क है ना दो गलती से लगे तरह से मैंने फिर बड़ी लाइने कीज़ दिये ताकि मैरी याद रह सेगो कि कौन सी लाइन किस चीज के लिए तो कुछ इस तरह की ऐसा आपको डॉट बना लेने हर लेडी की प्लेस्मेंट के लिए तो कुछ इस लेडी है इसके अंदर दो थिंबल होते हैं एक हलका से लेंथ में लंबा होता है और एक थोड़ा से छोता होता है वाला लंबा पिरुक्त इस को अइसे फास कर देंगे पूरे में ऐसे लेडी का से शेटम लग जाएगा तो जो बना लेडी को अंदर ग। आई चिकम पस्टे हो जब तब पर तेंग तो गाइस, मैंने इसमे होल कर लिए, मैंने क्या किया है, हलका सा कमपास को गरम कर लिया था, अपने गैस्ट के उपर ही, तो उससे क्या है, एजली थोड़ा सा हो जाता है, अब हमें क्या करना है, कि हलके से होल को बड़ा गरना, ताकि जो हमारे लेडी के वायर है वो बिल्कुल प्यार सा निकल से तो बस में क्या करता हूं अपने स्क्रूडाइवर से बड़ा करता हूं करते हैं आप लोग या मैंने अपनी आपको दो ड्रेत कर बना बना सकते हैं वह फोड़ा सा और प्रफेश्नल लगे आप लोगों तो अब यह हम इस व्लैंट यह कमप्लीट सोता लगें siis मैं बढ़ा करता हूँ तो भाई कोई भी कमेंट कर सकता है डाउट है किसी कुछ भी है आप कमेंट कीजिए में रिप्लाय करूंगा कमेंट करके तो देखो आप लोग देखो ठीक है ये बड़े हो गए है सारे हो तो भी आपको थोड़े से अनीक्वल लग रहे होंगे में भी मैं आपको दिखाता हूँ कि भाई नहीं जो लाइन थी उसके अकोडिंग नहीं लगाए है ये वाला कम क्लोज लग रहा हुगा ये ऐसे आपको लग रहा हुगा बट ये देखने में ही लग रहे है क्योंकि हमने प्रोपर मेजरमेंट से करें तो ये कोई दिक्कत नहीं जाता हूँ इसके अनदर ही अगर आपको ये अलेडी ज नहीं मिलती है भाई कहीं से आप इसके लिए इम कर सकते हैं मैं आपको ये अलेडी दी फी प्रोवाइड करावी हूा तो हम लगाते हैं पहले अपनी सारी अलेडी को इसके अंदर तो भाई यह देखो कुछ इस तरह का आपका टोटल लेडी जो सेट अप हो चुग है इस तरह की लगेंगे अब देखो सब में जो गैप है एक फिंगर के असपास का है ठीक है यहाँ पर ठीक अब भी लास्ट लेडी में अब इसके में सेट अप करने जा रहा हूँ यह एक प्लिक वाली अवाज आ रही है बिल्कुट परफेक्टली पिक्स हो चुका है अगर मैं इसके अंदर इसके लगाऊंगा तो भी वायरिंग करेंगे ठीक है लास्ट में हमें सब रिमूव करना है रिफ्लेक्शन भी लगाएंगे इसमें वह सब आपको दिखाऊंगा त तो भी कितनी leds होगे 1,2,3,4,5,6,7 तो 7 leds नीचे भी लगेंगी तो total 14 leds का setup हो जाएगा फिर उसके बाद हम इस case को लगाएंगे इसके उपर कुछ इस तरीके से तो आप देखेंगे जो leds दिख रहे हैं इसमें कुछ वायर नहीं दिख रहे हैं सिर्फ led दिख रहे हैं तो भाई ओल्रीडी वीडियो थोड़ी सी लेंदी हो चुकिया आप लोगों को देखने में भी थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगता है तो अभी हम इस वीडियो को करते हैं यहीं पर एंड नेक्स वीडियो में आपको दिखाऊंगा कैसे हम इनकी वायरिंग करेंगे और कैस हम एक और मैथड को एड़ कर से लिए इतनी सारी मेहनत नहीं करने किसी भाई को यह भी नहीं करना है मोडीूल भी नहीं मिल रहे हैं भाई को बट्ट मोडिफाय करनी है लाइड घर पे तो उसका एक और थ़ड मैथड भी आपको इस वीडियो के अन्दर शेर करूंगा तो for watching this video guys, मिलते हैं आवनी वीडियो